आपको बता दें वास्थु शास्त्र में ऐसी बहुत सारी चीजें है जिनको घर में रखने सी कभी कोई कमी नहीं रहती है हमिशा जीवन में खुशाली आती है सारी नकारात्मक शक्तियां अपने आप ही दूर भाग जाती है वास्तु के नुसार इन चीजों से वास्तुदोश भी खत्म हो जाता है बताया जाता है इनसे जीवन धन से भढ़ जाता है यह कुछ ऐसी चीजें हैं जिनसे घर का कल्यान होता है इनसे वास्तो दोश के बुरे प्रभावों को खत्म करते शुख फल प्रदान होता है आपको बता दें एक कलश में आप शुद्ध जल भर कर इस पर अशुख याम की पत्तियों को लाल दागे से बांद दें इससे घर में कभी भी कोई बीमारी नहीं रहेगी इसे आप घर के मंदिर में स्थापित कर दें घर की में गेट पर या उसके पास वाली दीवाल पर घर की महिलाओं को हल्दी वाले हातों का चाप करना चाहिए हल्दी के निशान घर में सुख एबम स्रमत धीलाते हैं कोई समस्या असप्रास नहीं रहती है आपको बता दें मचली के प्रतीक चिन्ह को घर की उत्तर दिशा में रखना चाहिए यदि यह चिन्ह जोडे में हो तो और भी अच्छा होगा इससे घर में काफी ज़ादा पैसा आता है कहा जाता है कि ओम का चिन्ह घर में रखने से एक खास तरह की उर्चा का संचार होता है यह घर में आने वाली सभी बुरी शक्तियों का खात्मा कर देता है आप इसे प्रवेश द्वार के पास घर के मद्ध में या फिर किसी भी कौने में रख सकते हैं यदि आपके घर में जादा समस्या हो रही है तो आप स्वास्ते का चिन्ह घर में जरूर लाएं इसके लगाते ही सारे दुख दूर हो जाते हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल की रिपॉर्ट स्टार्ट यूर कारियर विफ अर्ज